तो फ्रेंड्स चलिए हम सबसे पहले Toranpatti बना लेते हैं। और Toranpatti बनाने के लिए मैं ये वाइट कलर का ऊन ले रही हूँ। इसमें इस तरीके से हम एक नॉट बनाएंगे और नॉट बनाने के बाद इसमें टोटल बीस चैन बुन लेंगे। देखिए इस तरीके से एक, दो और इसी तरीके से हम टोटल ट्वेंटी चैन बुन लेंगे, यानी कि बीस। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमने ये ट्वेंटी चैन बुन के कंप्लीट कर लिया। अब क्या करेंगे, हम इतना ही चौड़ा Toranpatti बनाएंगे। तो अब इधर से हमें तीन चैन स्किप करना है। ये देखिए पहला, दूसरा, तीसरा और चौथे वाले चैन में हम यहाँ पे एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। ये देखिए तो जो हमने इधर तीन चैन स्किप किया है ये पहला डबल क्रोशिया हो जाएगा, ये दूसरा। अब यहाँ पे लेंगे एक चैन और नीचे से हम ये देखिए इसमें हमने बुना है, यहाँ से हम एक दो, दो चैन स्किप करेंगे और तीसरे वाले चैन में दो डबल क्रोशिया बना लेंगे, एक और इसी फंदे में एक और। तो यहाँ पे भी दो डबल क्रोशिया बना लेंगे, फिर एक चैन लेंगे, फिर यहाँ से सेम तरीके से दो चैन स्किप करेंगे, एक दो और तीसरे वाले चैन में दो डबल क्रोशिया बना लेंगे। फिर यहाँ पे हमें एक चैन लेना है और नीचे के साइड से दो चैन स्किप करके तीसरे चैन में दो डबल क्रोशिया बना लेना है। इसी तरीके से पूरे चैन के ऊपर हमें बुन लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स हमने इस तरीके से पूरे चैन के ऊपर दो दो डबल क्रोशिया बना लिया है, एक एक चैन लेकर। अब यहाँ पे क्या करेंगे, फिर से यहाँ पे हम तीन चैन लेंगे और तीन चैन लेने के बाद इस वाले फंदे में जहाँ पे हमने एक चैन लिया था इसी चैन के ऊपर हम दो डबल क्रोशिया बना लेंगे, एक और ये दो। अब दूसरी राउंड हम इस तरीके से बनाएंगे, फिर एक चैन लेंगे, फिर अगले वाले फंदे में दो डबल क्रोशिया बना लेंगे, एक दो। फिर एक चैन लेकर अगले वाले फंदे में बनाना है। हमें एक एक चैन लेना है और जितने फंदे हैं सारे फंदे में हमें दो दो डबल क्रोशिया बना लेना है। इस तरीके से बहुत ही आसान पैटर्न है फ्रेंड्स और बहुत ही जल्दी ये Toranpatti ऐसे बन जाता है और दिखने में भी काफ़ी खूबसूरत लगता है। तो देखिए इस तरीके से एक एक चैन लेते हुए हर फंदे में हम दो दो डबल क्रोशिया बनाते जा रहे हैं। फिर एक चैन लेंगे, फिर यहाँ पे भी बना लेंगे लास्ट वाले फंदे में। अब देखिए यहाँ पे इस तरीके से ये बन गया। अब यहाँ पे क्या करेंगे, इधर फंदा नहीं है, इधर ये छोड़ देंगे और यहाँ पे लेंगे तीन चैन और तीन चैन लेने के बाद यहाँ से फिर से इस वाले फंदे से बनाना शुरू करेंगे इसे पलट के। बस सेम पैटर्न हमें रिपीट करते जाना है, यही वाला डिज़ाइन हमें बनाते जाना है और जितना लंबा हमें Toranpatti चाहिए उतना लंबा हम Toranpatti इसी तरीके से बनाते हुए तैयार कर लेंगे।
देखिए इस तरीके से फिर एक चैन लेंगे, फिर बना लेंगे यहाँ पे दो डबल क्रोशिया। हमें सारे फंदे के अंदर दो दो डबल क्रोशिया बनाते जाना है। देखिए इस तरीके से। अब यहाँ पे जो हमने तीन चैन लिया था ये वाला, तो यहाँ पे अब एक चैन लेकर और इस वाले फंदे में दो डबल क्रोशिया बना लेंगे, एक दो। फिर यहाँ पे तीन चैन लेंगे और तीन चैन लेके पलट लेंगे और पलटने के बाद फिर से हम इस वाले फंदे से बनाना शुरू करेंगे। तो यहाँ दो डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक दो, फिर एक चैन लेंगे और फिर यहाँ तक बना लेंगे। फिर लास्ट वाले फंदे में भी हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे और फिर तीन चैन लेके अगला रो बनाना शुरू करेंगे। इसी तरीके से बनाते हुए फ्रेंड्स हमें जितना लंबा Toranpatti चाहिए उतना लंबा इसे तैयार कर लेंगे, फिर आगे की डिजाइन बनाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स हमें इस तरीके से बुनते जाना है और जितना लंबा Toranpatti चाहिए उतना लंबा हमें तैयार कर लेना है। तो मैंने पहले से ही ये Toranpatti इस तरीके से बना लिया है। ये देखिए सेम तरीके से बनाया है हमने, जैसे हमने ये वाला बुना है इसी तरीके से हमने ये पहले Toranpatti बुन लिया है। अब चलिए ये फ्लावर बना के बताती हूँ कि इसमें ये फ्लावर कैसे बनाएंगे और ये साइड का जो हमने किनारी बनाया है ये कैसे बनाएंगे। तो फ्रेंड्स ये वाला फ्लावर बनाने के लिए हमने ये रेड कलर का ऊन लिया है और रेड कलर के ऊन में एक इस तरीके से नॉट बना लेंगे तरीके से। तो ये नॉट बना लिया हमने। नॉट बनाने के बाद क्या करना है, तो इधर से हम थोड़ी थोड़ी दूरी पे फ्लावर बनाएंगे। तो इधर से हम पांच लाइन छोड़ेंगे। देखिए एक दो तीन चार पाँच, और छठे लाइन में हम फ्लावर बना लेंगे। तो छठे लाइन में हमारे पास एक दो तीन चार पाँच छः, छः डबल क्रोशिया है, तो हम यहाँ पे बना लेंगे। ये देखिए यहाँ पे, तो जो हमने दो डबल क्रोशिया बनाया हुआ है तो एक डबल क्रोशिया हम उठाएंगे और धागे को यहीं पे जोड़ लेंगे इस तरीके से। ये धागे को हमने यहाँ पे जोड़ लिया, यहाँ पे हमने धागे को जोड़ लिया। धागे को जोड़ने के बाद यहाँ पे लेंगे दो चैन और दो चैन बुनने के बाद ये जो डबल क्रोशिया हमने बनाया है यहाँ पे दो, तो एक डबल क्रोशिया के ऊपर हम तीन डबल क्रोशिया बना लेंगे। ये देखिए एक दो और ये तीन, तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। और तीन डबल क्रोशिया बनाने के बाद यहाँ पे फिर से दो चैन लेंगे और दो चैन लेने के बाद इसी डबल क्रोशिया के ऊपर हम इस तरीके से सिंगल क्रोशिया बना लेंगे।
फिर हम क्या करेंगे, ये देखिए इस तरीके से घुमाएंगे और जो डबल क्रोशिया के दोनों डबल क्रोशिया के बीच में ये जो फंदा दिख रहा है ये वाला, तो यहाँ पे एक सिंगल क्रोशिया बना लेंगे और फिर यहाँ पे दो चैन बनाएंगे और फिर इसी फंदे में तीन डबल क्रोशिया बना लेंगे। एक, दो, तीन, तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर दो चैन लेंगे, एक, दो, और इसी फंदे में फिर से हम एक सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। फिर क्या करेंगे, इस वाले डबल क्रोशिया के जो बगल वाला उसका डबल क्रोशिया है एक, इसके ऊपर आके एक सिंगल क्रोशिया बना लेंगे यहाँ पे। फिर यहाँ पे हम दो चैन लेंगे और तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक, दो, तीन, तीन बनाया हमने। तीन डबल क्रोशिया बनाने के बाद यहाँ पे दो चैन लेंगे, फिर इसके ऊपर सिंगल क्रोशिया बना लेंगे इसी डबल क्रोशिया के ऊपर। फिर क्या करेंगे, ये जो फंदा दिख रहा है दोनों डबल क्रोशिया के बीच में यहाँ पे से हमने इस साइड एक फूल की पंखुड़ी बनाई, तो एक हम इस वाले फंदे में बनाएंगे, तो फिर यहाँ पे एक सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। फिर लेंगे दो चैन और फिर इसी के ऊपर इसी फंदे में हम तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक, दो और ये तीन, तीन डबल क्रोशिया बनाया। फिर दो चैन लिया और फिर इसी फंदे पे हम सिंगल क्रोशिया बना लेंगे और अच्छी तरीके से यहीं पे गांठ लगा लेंगे और गांठ लगा के धागे को हम कट कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने धागे को यहाँ पे कट कर लिया। धागे को कट करने के बाद इसे हमें क्रोशिए की मदद से पीछे के साइड खींच लेना है धागे को और अच्छी तरीके से हम इधर गांठ लगा के इन धागों को हम इसी में फंसा लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो हमने Toranpatti के ऊपर फूल बनाया है, तो ये हम चार पंखुड़ी वाला फूल बनाए हैं। बहुत ही प्यारा लग रहा है और बहुत ही आसान है। तो इसी तरीके से हमने बनाया हुआ है। इस तरीके से हमें चार पंखुड़ी बना लेना है फूल का। फ्रेंड्स, हमें इसी तरीके से थोड़ी थोड़ी दूरी पे पूरे Toranpatti के ऊपर ये वाला फूल तैयार कर लेना है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम Toranpatti के ऊपर जो हमने साइड में किनारी बनाया है इसको बना के बताते हैं कि कैसे बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, इधर से हमने बनाना शुरू करा था, तो धागे को हम यहाँ पे जोड़ लेंगे जहाँ से हमने बनाना शुरू किया था यहीं पे। तो जिस साइड हमारा ये फूल बन रहा है तो ये हमारा सीधे के साइड होगा, तो सीधे के साइड ही हम धागे को जोड़ेंगे और सीधे के साइड से ही हम किनारी बनाएंगे। तो यहाँ पे हम इस तरीके से धागे को जोड़ लेंगे और धागे को जोड़ने के बाद तो ये हमने धागे को जोड़ लिया और धागे को जोड़ने के बाद यहाँ पे एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, फिर एक चैन लेंगे, फिर एक सिंगल क्रोशिया यहाँ पे बना लेंगे। तो ये हमारा कोने का हो जाएगा। फिर उसके बगल वाले फंदे में यहाँ पे दो सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, एक दो। फिर अगले वाले फंदे में ये वाला, फिर यहाँ पे हम एक सिंगल क्रोशिया बना लेंगे जहाँ पे ये डबल क्रोशिया है। फिर अगले वाले फंदे में दो सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। फिर अगले वाले फंदे में जहाँ पे हमने दो डबल क्रोशिया बनाया है चैन के ऊपर, तो यहाँ पे हम एक सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। फिर अगले वाले फंदे में दो सिंगल क्रोशिया, एक दो, फिर यहाँ पे एक सिंगल क्रोशिया, फिर यहाँ पे दो सिंगल क्रोशिया और इसी तरीके से यहाँ तक बुन लेंगे। ये हमारे Toranpatti की चौड़ाई है, तो चौड़ाई के साइड में हमें इसी तरीके से बुनना है। तो ये हमने बुन लिया। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, फिर एक चैन लेंगे, फिर एक सिंगल क्रोशिया यहीं पे बना लेंगे। तो ये हमारा कोने का डिजाइन हो जाएगा। फिर यहाँ पे क्या करेंगे, अगले वाले डबल क्रोशिया के ऊपर अब ये हमारा लंबाई हो जाएगा। तो लंबाई में क्या करना है हमें, हर डबल क्रोशिया के ऊपर ये जो डबल क्रोशिया है तो सारे डबल क्रोशिया के ऊपर हमें दो दो सिंगल क्रोशिया इस तरीके से बनाते हुए चारों तरफ से कंप्लीट कर लेना है। दो दो सिंगल क्रोशिया हमें हर डबल क्रोशिया के ऊपर बनाते जाना है। ये जो हमने चैन लिया है उसके ऊपर भी दो सिंगल क्रोशिया बनाएंगे और ये जो डबल क्रोशिया है इसके ऊपर भी। तो इसी तरीके से बनाते हुए हम ये इस तरीके से किनारी कंप्लीट कर लेंगे। इसी तरीके से हम अपना किनारी कंप्लीट कर लेंगे और हमारा Toranpatti ये कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम तोरण बनाना शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये हम दिल वाला तोरण बना रहे हैं। तो इसमें लटकाने के लिए हमें Heart शेप बनाना है। तो Heart शेप बनाने के लिए मैं ये रेड कलर का ऊन ले रही हूँ और इस तरीके से करके हमें एक नॉट बना लेना है और हमें हार्ट बना के तैयार करना है। तो हार्ट बनाने के लिए इस तरीके से नॉट बना लिया और नॉट बनाने के बाद यहाँ पे हम छः चैन बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। हमने छः चैन बनाया। छः चैन बनाने के बाद इसका हम यहाँ पे एक रिंग तैयार करेंगे। तो फर्स्ट वाले चैन में इस तरीके से क्रोशिया पास करके और यहाँ पे एक रिंग बना लेंगे।
फिर यहाँ पे लेंगे तीन चैन, एक, दो, तीन। तीन चैन लेने के बाद यहाँ पे हम सात डबल क्रोशिया बनाएंगे। इस रिंग के अंदर हम चैन को नहीं गिनती करेंगे, हम सात डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरीके से। एक, फिर दो, तीन, चार, इस धागे को इसी के साथ बुन लेंगे, पाँच, छः और ये छः और ये सात। तो हमने यहाँ पे सात डबल क्रोशिया बना लिया। देखिए सात डबल क्रोशिया बनाने के बाद यहाँ पे लेंगे तीन चैन, एक, दो, तीन। तीन चैन लिया हमने और तीन चैन लेने के बाद ये जो डबल क्रोशिया के ऊपर का ये दो फंदा दिख रहा है ये वाला, तो इसे उठाएंगे और इस तरीके से करके यहीं पे इसे बुन लेंगे। तो ये हमारा एक पीको स्टिच हो जाएगा यहाँ पे। और फिर यहाँ पे इसी रिंग के अंदर हमें सात डबल क्रोशिया बना के तैयार करना है। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। तो हमने टोटल सात डबल क्रोशिया बना लिया। तो हमने यहाँ पे तीन चैन लेके सात डबल क्रोशिया बनाया, फिर तीन चैन लेके एक पीको स्टिच बनाया, फिर हमने सात डबल क्रोशिया बना लिया। तो यहाँ पे हमने इस रिंग के अंदर टोटल चौदह डबल क्रोशिया बनाया। अब यहाँ पे फिर से तीन चैन लेंगे और तीन चैन लेने के बाद ये जो रिंग है इसी पे एक स्लिप स्टिच लगा लेंगे इस तरीके से। तो ये हमने स्लिप स्टिच लगा लिया। स्लिप स्टिच लगाने के बाद जो हमने यहाँ पे तीन चैन लिया था, इसी तीन चैन के ऊपर हमें इस तरीके से तीन सिंगल क्रोशिया बनाना है। तो हमने तीन सिंगल क्रोशिया बनाया, फिर फर्स्ट वाले चैन के ऊपर दो सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, एक, दो, दो सिंगल क्रोशिया बनाया। सेकेंड वाले चैन के ऊपर भी दो सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, एक, दो, और यहाँ पे बाकी बचे चैन के ऊपर एक एक सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। ये देखिए इस तरीके से।
यहाँ पे हमने सिंगल क्रोशिया सारे चैन के ऊपर बना लेना है। अब जो हमने यहाँ पे तीन चैन का पिको स्टिच किया है तो हमें यहाँ पे इस चैन के ऊपर इस तरीके से एक सिंगल क्रोशिया बनाना है, फिर एक चैन लेना है, फिर एक सिंगल क्रोशिया इसी चैन में फिर से बना लेना है इस तरीके से। फिर यहाँ पे बाकी बचे चैन में हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, देखिए इस तरीके से। तो देखिए इधर हमारे पास दो चैन बच रहा है, तो दो चैन में हमें दो दो सिंगल क्रोशिया बनाना है, एक, फिर इसी में एक और बना लेंगे, फिर अगले वाले चैन में भी दो सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। जैसे हमने इस साइड बनाया था उसी तरीके से हमें यहाँ पे बनाना है। और फिर यहाँ पे जो ये चैन हमने तीन लिया है तो तीन चैन के ऊपर हमें तीन सिंगल क्रोशिया बना लेना है, एक, दो, तीन, तीन सिंगल क्रोशिया बनाया हमने। अब यहाँ पे क्या करना है, ये जो रिंग है इसी रिंग में क्रोशिया पास करना है और इस तरीके से हमें स्लिप स्टिच यहाँ पे लगा लेना है। फिर यहाँ पे एक चैन बुन लेंगे और ये हमारा इस तरीके से हार्ट बन के तैयार हो गया। ये देखिए अब धागे को हम यहीं पे कट कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से ये बहुत ही प्यारा सा हार्ट शेप बन के तैयार हो गया। और इसी तरीके से हमें रेड कलर से बारह हार्ट शेप तैयार करना है और वाइट कलर से बारह हार्ट शेप तैयार करना है। तो टोटल हमें चौबीस हार्ट शेप बना के तैयार करना है। अब हमें इस पे किनारी बनानी है, तो किनारी हम रेड कलर वाले पे वाइट कलर से बनाएंगे और वाइट कलर वाले पे रेड कलर से बनाएंगे। तो हम इस तरीके से किनारी बना लेंगे। ये देखिए हमने ये ऊन लिया है वाइट कलर का और यहाँ पे हमें स्लिप स्टिच की मदद से किनारी तैयार करना है। तो यहाँ पे एक नॉट बना लेंगे और नॉट लगाने के बाद क्या करेंगे, यहाँ पे क्रोशिया पास करना है फर्स्ट वाले सिंगल क्रोशिया के ऊपर और फिर यहाँ पे अगले वाले चैन के ऊपर इस तरीके से स्लिप स्टिच लगाना है, फिर उसके अगले वाले चैन के ऊपर स्लिप स्टिच लगाना है। तो जितने चैन है सारे चैन में हमें इस तरीके से स्लिप स्टिच लगाते हुए और चारों तरफ से ये किनारी कंप्लीट कर लेना है। देखिए इस तरीके से सारे चैन में हमें स्लिप स्टिच लगाते जाना है। ये बहुत ही प्यारा सा हार्ट शेप बन के तैयार होगा और इसी को हम तोरण में लटकाएंगे। बहुत ही प्यारा तोरण बन के तैयार होगा फ्रेंड्स। देखिए अब यहाँ पे हम आ गए। अब यहाँ पे क्या करेंगे, ये देखिए जहाँ पे हमने एक चैन लिया था तो यहाँ पे भी हम स्लिप स्टिच लगा लेंगे, फिर उसके बगल वाले में लगाएंगे, फिर इधर जितने चैन हैं सारे चैन पे हम स्लिप स्टिच लगाते हुए आ जाएंगे। ये देखिए ये जितने चैन दिख रहे हैं सारे चैन में हमें स्लिप स्टिच लगाना है। देखिए इस तरीके से। तो ये देखिए जितने चैन है सारे चैन में हमने स्लिप स्टिच लगा लिया। अब यहाँ पे भी ऐसे स्लिप स्टिच लगा लेंगे। फिर ये जो बीच का चैन रिंग है, ये जो बीच का रिंग है यहाँ पे ऐसे धागे को खींच लेंगे। ये हो गया। और फिर जहाँ से हमने बनाना शुरू किया था और एक बार यहाँ पे ऐसे निकाल लेंगे स्लिप स्टिच। अब धागे को यहीं पे कट करेंगे। धागे को कट किया और धागे को क्या करेंगे, ये देखिए यहाँ पे क्रोशिया पास करेंगे और इस धागे को हम पीछे के साइड खींच लेंगे। वाइट वाले धागे को ये हमने खींच लिया। अच्छी तरीके से इधर गांठ लगा लेंगे और गांठ लगा के ये धागे को हम इसी के अंदर फंसा लेंगे ताकि फिनिशिंग अच्छी आए। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने धागे को कट कर लिया है और अच्छी तरीके से इसमें हमने फंसा लिया है और एक्स्ट्रा धागे को हमने कट कर लिया है और ये हमारा बहुत ही प्यारा सा हार्ट शेप तैयार हो गया। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने हार्ट शेप तैयार कर लिया और इसी तरीके से हमें वाइट कलर से भी बनाना है। तो ये वाइट कलर से भी हमने इस तरीके से बना लिया है और इसमें हमने किनारी रेड कलर से बनाई है और रेड कलर में वाइट कलर से बनाना है हमें। और इसी तरीके से हमें रेड कलर से बारह तैयार करना है हार्ट शेप और वाइट कलर से भी बारह तैयार करना है। आप इससे भी ज़्यादा लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं तोरण में। अब चलिए फ्रेंड्स, इसे हम तोरण में लगा के बताते हैं कि तोरण में कैसे लगाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमें इस तरीके से Toranpatti में ये हार्ट शेप लटकाना है। तो देखिए हमने इस तरीके से लटकाया है। इसमें हमें इस तरीके से पफ बना के और इसी में ये डिज़ाइन किया है हमने, पफ वाली डिज़ाइन है हमारी। और यहाँ पे हमने नीचे ये हार्ट शेप लटका दिया है। तो हमने क्या किया है, यहाँ पे ये धागे को ज्वाइंट करके हमने इस तरीके से पफ बना लिया है और यहाँ पे हमने इसे ज्वाइंट कर लिया है। और ये हमने रेड कलर वाले हार्ट शेप को इस तरीके से लगाया है। और इसी तरीके से हमने बाकी बचे हार्ट शेप को भी इसी Toranpatti में इस तरीके से लगा लिया है। फ्रेंड्स, मैंने पहले ही ये बना लिया है। अब चलिए मैं आपको लगा के बताती हूँ इसे कैसे लगाएंगे। तो मैंने रेड वाले पे इस तरीके किनारी अभी नहीं बनाई है, मैं बाद में बना लूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हार्ट शेप वाला तोरण बहुत ही अच्छा लग रहा है। फ्रेंड्स, आप इस तरीके से बना सकते हैं। आप चाहें तो इसकी लेंथ और भी लंबी रख सकते हैं। मैंने इतना ही रखा है। आप इससे लंबा रखना चाहते हैं इसका लेंथ तो इससे लंबा भी रख सकते हैं, बहुत ही प्यारा लगेगा फ्रेंड्स। तो चलिए अब मैं आपको इसमें लगा के बताती हूँ। तो हमने इतना लगा लिया है, अब हम थोड़ा सा ही लगाना बाकी है।
तो देखिए फ्रेंड्स, हमने पफ वाली डिज़ाइन बनाने के लिए वाइट कलर का ऊन लिया है और हमने हार्ट शेप का ये जो रिंग है यहीं पे हमने वाइट कलर के धागे को जोड़ लिया है। हमने इसी तरीके से जोड़ लेना है और जोड़ने के बाद यहाँ पे बुनेंगे पाँच चैन, एक दो तीन चार पाँच, टोटल फाइव चैन लेना है हमें। पाँच चैन लेने के बाद और हम धागे को थोड़ा सा बड़ा करेंगे। जितना बड़ा पफ बनाना चाहते हैं अपने हिसाब से बना सकते हैं। तो मैंने इतना बड़ा लिया है, लगभग एक, एक इंच से भी थोड़ा सा कम है। और ऐसे हम फर्स्ट वाला चैन छोड़ेंगे और सेकेंड वाला जो चैन है उसके नीचे वाला उसमें से धागे को निकालेंगे। हम जिसमें से निकाले हैं धागे को वो वाला चैन हमें स्किप करना है और उसके नीचे वाले चैन में हमें धागे को निकालना है। तो हमने एक बार धागे को निकाला, फिर ये दूसरी बार और फिर ये उसी फंदे से हमें निकालना है, फिर ये तीसरी बार। तो हमने धागे को तीन बार निकालना है। तो हमने धागे को डबल करके लिया है फ्रेंड्स। ये हमारा टू प्लाई ऊन है। आप फोर प्लाई या थ्री प्लाई ऊन से भी ये वाला डिज़ाइन बना सकते हैं। तो हमें इस तरीके से पफ बना लेना है। अब क्या करेंगे, सारे फंदों को इस तरीके से यहीं पे बंद कर लेंगे। ये हमारा पफ कुछ इस तरीके से रेडी हो जाएगा। अब यहाँ पे क्या करेंगे, इस तरीके से फिर से पांच चैन लेंगे, एक दो तीन चार पाँच। और पांच चैन लेने के बाद फिर से धागे को थोड़ा सा बड़ा करेंगे, इतना ही बड़ा। तो ये हमने कर लिया। अब फिर यहाँ पे फर्स्ट वाला चैन स्किप करेंगे, सेकेंड वाले चैन में से धागे को निकालेंगे, तीन बार निकालेंगे हम। और यहाँ पे ऐसे पकड़े रहेंगे ताकि धागा छोटा बड़ा ना हो, नहीं तो हमारा पफ परफेक्ट नहीं बनेगा। अब देखिए ये तीन बार हमने धागे को निकाला। अब यहाँ पे क्या करेंगे, सारे फंदों को एक साथ बंद कर लेंगे। फिर यहाँ पे पांच चैन लेंगे, एक दो तीन चार पाँच। सेम तरीके से फिर पफ बनाना है हमें। तो मैंने वाइट वाले में चार पफ तैयार किया है और रेड वाले में दो पफ तैयार किया है। आप अपने हिसाब से अगर आपको इससे लंबा बनाना है तो आप इससे लंबा भी बना सकते हैं। तो हमने इसी तरीके से बनाया है फ्रेंड्स। अब फिर यहाँ पे भी पांच चैन लेंगे, फिर से एक पफ तैयार कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने ये चार पफ तैयार कर लिया। ये देखिए एक दो तीन चार। तो हमें इसी तरीके से चार पफ तैयार कर लेना है। अब यहाँ पे लेंगे पांच चैन, एक दो तीन चार पाँच, पाँच चैन लिया हमने और ये हमारा लटकन बन के रेडी हो गया। हमें वाइट कलर वाले को इसी तरीके से रेडी करना है। अब क्या करेंगे हम, यहाँ Toranpatti में थोड़ी थोड़ी दूरी पे इसे हम इस तरीके से जोड़ लेंगे। और जैसे हमने वाइट वाला लटकन बनाया, सेम तरीके से हम रेड कलर वाले में भी बनाएंगे। धागे को अच्छे से जोड़ लेना है और इस धागे को हम इसी के साथ बुन लेंगे। सेम तरीके से जैसे हमने वाइट वाला बनाया उसी तरीके से हमें बनाना है। यहाँ पे पांच चैन बनाएंगे। ये देखिए, तीन, चार और ये पाँच। तो हमने यहाँ पे पांच चैन बना लिया। पांच चैन बनाने के बाद सेम तरीके से हमें पफ तैयार करना है। तो हम रेड कलर वाले में दो पफ तैयार किए हैं। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से हमें रेड कलर वाला लटकन तैयार करना है। रेड कलर वाले में हमने दो पफ बनाया है और वाइट कलर वाले में हमें हमने चार पफ बनाया है और इसे हमें Toranpatti के साथ बांध लेना है और ये हमारा डिजाइन कंप्लीट हो जाएगा। ये एक बार हमें वाइट कलर वाला बांधना है, फिर हमें रेड कलर वाला, फिर वाइट कलर वाला, फिर रेड कलर वाला। तो रेड कलर वाला हमारा दो पफ वाला है और वाइट कलर वाला हमारा चार पफ वाला है। और इसी तरीके से हमें ये तैयार करके लटकन और पूरे Toranpatti पे थोड़ी थोड़ी दूरी पे हमें बांध लेना है। तो चलिए इसे बांध लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने सारे हार्ट शेप इस तरीके से तोरण में लगा लिए हैं। तो फ्रेंड्स रेड कलर वाले पे हमने अभी किनारी नहीं बनाया है इस तरीके से, तो हम ये बना लेंगे और ये हमारा हार्ट शेप तोरण कंप्लीट हो जाएगा। बहुत ही प्यारा लग रहा है फ्रेंड्स। आप अपने अनुसार इसकी लेंथ कम या ज़्यादा रख सकते हैं। मैंने ये थोड़ी थोड़ी दूरी पे इस तरीके से छोटा बड़ा करके लटकाया है। आप इससे अलग डिज़ाइन भी दे सकते हैं फ्रेंड्स। तो आपको ये तोरण का वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसे ही डिज़ाइंस देखने के लिए। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में एक ऐसे ही नए डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।